नमस्कार मेरे यूट्यूब के चाहने वालों, तो आज हम लग आ चुके हैं, मस्त मज़िदार, मोमो खाने, चलिए मोमो की तरफ चलते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, कि हम चिकन मोमो ले चुके हैं, और उसके साथ ही आ चुका है चिकन सूप, जिसके उपर अग्दम पुरा गरम चिकन सूप है, और बहुत ही फ्लेवर फुल, उसके उपर स्प्रिंग अनियन भी डाला हो, आप देख सकते हैं, और ब्लैक पेपर भी चिरखती है, और मोमो, मोमो तो बहुत ही ज्यादा गरम है, और साथ में हरी चटनी, लाल चटनी मोमो वाली वो तो जरूरी है ही है, लाल चटनी होने ही चाहिए, और उसके साथ मियोनीज भी है साथ में, और बिल्कुल ही जूसी लग रहा है खाने में, चिकन मोमो, सच में बहुत ही ज्यादा जूसी और अंदर से ट्रिप कर रहा है जूस, और ये सूप भी, एक तम गरमा गरम और फ्लेवर से भरप सकते हैं कि यहां पर हम लोग ले लिए हैं, फ्राइड चिकन मोमो, और इसका भी सबसे पहले सूप ही ट्राय करेंगे, बिल्कुल गरमा गरम सूप है, मूँ में डालने के साथ ही मूँ अग्दम धिप गया है पुरा गरमा गरम, और उसके बाद ये देखिए, फ्राइड च चिकन मोमो ले लेंगे, और हरी चिटनी के साथ ट्राय करेंगे सबसे पहले, तो हरी चिटनी मूँ में देने के बाद ही ऐसा पता चल रहा है, कि पुदीना का बहुत ही बड़िया फ्लेवर है, और बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया है हरी चिटनी को, और मियोनीज क साथ भी तो मज़ा ही मज़ा आता है पुरा और तीनों एक साथ भी कभी खा के देखिए कभी तो मज़ा लीजिए जैसा कि आप लोग देखी सकते हैं नाम के हिसाब से चिकन सूप में चिकन बहुत ही अच्छे खासे मात्रे में है और फ्राइड मोमो क्या ही है मुझे तो इस टीम मोमो से ज़्यादा फ्राइड मोमो ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है आप लोग देखी सकते हैं बहुत ही ज़्यादा और चट्नी के साथ तो क्या ही बात है मोमो की ओफ कोलकाता जालबपूर एडवी बस स्टेंड के पास आए ये और मसल इस ये तो हम लोग इसको रेटिंग देते हैं दस में से सारे आठ लाइक से और सस्क्राइब करना बिलकुल भी न भूले